नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Gokul Dabhade, blue birds number one channel पे आपका सभी का स्वागत करता हूँ। ऑपरेटर मशीन मालिक, कंस्ट्रक्शन में काम करने वाले सभी भाइयों के लिए छोटा सा वीडियो बनाया है, जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। कोरोना के लॉकडाउन की वजह से सभी के कामकाज बंद है। इस लॉकडाउन में जैसे आप खुद का और फैमिली का ख्याल कर रहे, वैसे ही एक मेंबर है जो आपके बिजनेस में आपका साथ देता है। आपकी कंस्ट्रक्शन में यूज होने वाली machine, backhoe loader, crane, roller और एक्सकेवेटर ग्रेडर, वो भी सोच रही होगी कि मुझे चालू करने कोई क्यों नहीं आया। जब हमारी मशीन रोज़ काम करती है, उसका सर्विसिंग या डेली मेंटेनेंस हम करते हैं। वैसे ही लॉकडाउन के समय मशीन जगह पर खड़ी होती है, तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखनी ज़रूरी है, जिससे लॉकडाउन खुल जाने पर हमारा मशीन पहले जैसा फटाफट काम करे, उसमें कोई दिक्कत नहीं आए। सबसे पहली बात बात करेंगे बैटरी की। जैसे मोबाइल की बैटरी, जिसको चार्ज करने के लिए मोबाइल का चार्जर से चार्ज करता है, उसी तरह मशीन को बैटरी की चार्जिंग के लिए अल्टरनेटर है। अल्टरनेटर तब काम करेगा जब गाड़ी चालू रहेगी। आपको बस इतना ही करना है, गाड़ी 10-15 मिनट आइडलिंग पे आरपीएम पे चालू रखे। जब तक आप अल्टरनेटर चार्जिंग करते रहेंगे तब तक एक दो गाने मोबाइल पर सुन लो। जब लॉकडाउन ख़त्म होगा मशीन तुरंत चालू हो जाएगी, बैटरी का कोई समस्या उसमें नहीं आएगी। बात करते हैं अब Hand brake की। Hand brake लगाकर आपने गाड़ी खड़ा कर दिया होगा, उससे पीछे tyre पकड़ के रखे होंगे। 10-15 दिनों के तक के बाद जब Hand brake खुलते हो तो ब्रेक पैड लाइनर 10-15 दिनों तक मूवमेंट न होने से tyre को आगे पीछे नहीं होने देता है, उसकी वजह से एक्सल का रॉड भी टूट सकता है। उससे अच्छा आप सीधा फ्लैट ग्राउंड सरफेस के गाड़ी पार्क करें। अगर आगे या पीछे के साइड का थोड़ा बहुत ढलान या उतार है, गाड़ी के आगे पीछे tyre को पत्थर लगा ले, जिससे हम गांव में उट्टी लगाना कहते हैं, उससे गाड़ी आगे पीछे नहीं जाएगा। tyre, अब tyre की बात करते हैं। tyre वाली मशीन 10-15 दिनों तक एक ही जगह पर खड़ी है, tyre पर फ्लैट मार्क आ सकता है, उस जगह पर रबर ख़राब होकर tyre जल्दी ख़राब होगा। ये सब ना हो सके इसके लिए मशीन 2-3 दिन के बाद गाड़ी की पोजीशन आगे पीछे बदल कर पार्क करें। बाद में बात करते हैं कैबिन की। कैबिन, आपका मशीन बाहर खुले पार्क में हो सके तो हो सके तो तो कैबिन को कवर कर दे, डस्ट उसके अंदर नहीं जाएगी। काम शुरू करने से पहले सैनिटाइज करना ज़रूरी है। सिलेंडर, अभी हम बात करते हैं सिलेंडर की। आपके पास जो मशीन पार्क कर दिया है उस सिलेंडर के रॉड अंदर करके रख दीजिए, जिससे आपके सिलेंडर पर स्क्रैच नहीं पड़ेगा या रस्ट का गंज जमा नहीं होगा। आपका मशीन का सर्किट ख़राब नहीं होगा, आपका मशीन में कोई ऐसा Hydrulick प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप बात करते हैं डीजल टैंक और Hydrulick टैंक का ढक्कन या कैप के बारे में। तरी उसको सही तरीके से कस के टाइट करके रखिए। अगर खुला रह गया तो उससे मॉइस्चर और डस्ट अंदर जा सकती है, मशीन चलाते समय दिक्कत हो सकती है, इसलिए अच्छी तरह से उसे कस के टाइट करके रखिए। जैसे आप अपने मशीन का ख्याल रख रहे हैं वैसा ही अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। घर में रोज़ एक्सरसाइज करें, निरोगी खुशहाल रहे। लॉकडाउन के ख़त्म होने के बाद फिर मिलेंगे। Please take care, thank you very much, stay safe and stay home.
पता नहीं खिला।